हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त Nadeem Haidar. इस वीडियो के अंदर हम आईपीसी के अंदर, इंडियन पीनल कोड के अंदर जो पढ़ने वाले हैं वो स्टार्ट करने वाले हैं जनरल Exceptions. देखिए, जनरल Exceptions के जो सेक्शन दिए गए हैं इंडियन पीनल कोड के अंदर, वो सेक्शन 76 से लेकर 106 तक हैं। तो वन बाय वन हम सभी सेक्शन को देखेंगे, पर देखिए इन सभी सेक्शनों को हम कुछ पार्ट में डिवाइड करेंगे। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि हमें याद करने में भी इजी रहेगा और साथ में ये भी पता चलेगा कि कौन से सेक्शन आपस में एक दूसरे से कोरिलेट हैं या एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। तो हम 76 से लेकर सेक्शन 76 से लेकर दो सेक्शन 106 मतलब 106 तक जो है, इनको हम आठ पार्ट में डिवाइड करेंगे। जो पहला है, पहली कैटेगरी में हम जानेंगे मिस्टेक ऑफ फैक्ट से रिलेटेड जो सेक्शन है। दूसरी कैटेगरी हम पढ़ेंगे जुडिशियल एक्ट से। तीसरी एक्सीडेंटल, जो एक्सीडेंट से रिलेटेड हो। फोर्थ कैटेगरी है एब्सेंस ऑफ क्रिमिनल इंटेंशन, दुराशय का अभाव। फिफ्थ कैटेगरी में हम देखेंगे जो एक्ट्स डन अंडर थ्रेट, जो थ्रेट के अंदर, धमकी के अंतर्गत रहते हुए कोई कार्य किया जा रहा है, उन सेक्शन के बारे में पढ़ेंगे। सिक्स्थ जो है एक्ट डन बाय कंसेंट, जो सहमति दे दो, दी गई है, सहमति देने के बाद जो कार्य किया गया है उन एक्ट्स के बारे में, उन सेक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। सेवेंथ पॉइंट में हम देखेंगे ट्रिफलिंग एक्ट्स के बारे में, मतलब तुच्छ कार्य है, जो बहुत छोटे मोटे मामूली से कार्य हैं, एक्ट हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। और एट्थ कैटेगरी में हम देखेंगे राइट्स ऑफ प्राइवेट डिफेंस, निजी बचा, बचाव के अधिकार के बारे में। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए हम आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो पहली कैटेगरी है वो है मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स की। जो मिस्टेक है, जो भूल है, वो दो प्रकार की हो, हो सकती है। कौन कौन सी? मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स हो सकती है, मतलब कि तथ्यों की भूल हो सकती है, या फिर मिस्टेक ऑफ लॉ, मतलब विधि की भूल हो सकती है। मिस्टेक ऑफ फैक्ट और मिस्टेक ऑफ लॉ के से रिलेटेड जो है मैक्सिम है। मैक्सिम क्या है? मैक्सिम ये है इग्नोरेंशिया जूरिस नॉन एक्सक्यूसट। इसको इंग्लिश में कहा जाएगा ignorance of law is no excuse. मतलब कि मतलब अगर मिस्टेक ऑफ लॉ है, अगर विधि की भूल है, तो वो क्षम्य नहीं है, उसको माफ़ी के लायक नहीं है, उसको कोई एक्सक्यूज़ या माफ़ नहीं किया जाएगा। अब मिस्टेक ऑफ फैक्ट क्या, सॉरी मिस्टेक ऑफ लॉ क्या हो सकती है? जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अगर बात करें, सपोज करिए ए ने बी की, बी का मर्डर कर दिया। अब ए आके कहने लगे कि उसे तो पता ही नहीं है कि जो मर्डर करना है वो एक अपराध है, उसे तो इस कानून के बारे में पता ही नहीं है, ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं है। दूसरा बात करें अगर मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स के बारे में, मिस्टेक ऑफ फैक्ट है ये क्षम्य है, मतलब कि ये माफ़ किया जा सकता है। अगर किसी पर्सन के द्वारा तथ्यों की भूल हो रही है तो ये जो भूल है ये माफ़ की जा सकती है। इसके रिलेटेड जो मैक्सिम है वो है इग्नोरेंशिया फैसिट excusat. English में कहा जाएगा इसको ignorance of fact is a good excuse. अगर किसी पर्सन से जो फैक्ट से रिलेटेड कोई मिस्टेक होती है तो वो माफ़ी के लायक है, को माफ़ किया जा सकता है। इसका अगर एक एग्जाम्पल देखें, सपोज़ करिए ए एक पर्सन है, वो अपने घर पर होता है, रात के बारह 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 बजे होते हैं, उसको लगता है कि कोई पर्सन उसके घर में एंटर कर रहा है रात के बारह बजे दीवार कूद कर, पर वो उस पर्सन का चेहरा नहीं देख पाता है अंधेरे की वजह से। ये क्या है, डंडा उठाता है और पीछे से जाता है चुपके से, जब वो पर्सन घर में उसके एंटर कर रहा होता है और उसके सिर पर वो डंडा ज़ोर से मार देता है, जिससे कि वो पर्सन बुरी तरह इंजर्ड हो जाता है। बाद में पता चलता है कि वो जो पर्सन है वो उसका दोस्त होता है और वो सिर्फ उसको सरप्राइज़ देने आता है कि उसका बर्थडे था, उसको विश करने आता है। ए ने क्या करा, वो मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स की वजह से, गलती से, मतलब कि जो तथ्यों की भूल की वजह से उसको लगा कि शायद कोई चोर उसके घर में एंटर कर रहा है, उसकी वजह से उसने अपने फ्रेंड के सिर पर वो ज़ोरदार डंडा दे मारा, जिससे वो उसको ग्रीवियस हर्ट हो गई। ये जो एक्ट है, ये जो कार्य है ए के द्वारा जो किया गया है, ये क्षम्य है, माफ़ किया जा सकता है। तो इसलिए अगर किसी पर्सन के द्वारा कोई एक्ट किया जा रहा है, अगर वो विधि की भूल की वजह से किया जा रहा है, मिस्टेक ऑफ लॉ की वजह से किया जा रहा है, या करने के बाद वो पर्सन जो है ये एक्सक्यूज़ देता है कि वो मिस्टेक ऑफ लॉ की वजह से किया गया है, तो वो जो उसका कार्य होगा वो पनिशेबल होगा, उसको जनरल एक्सेप्शन का किसी तरह का कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। पर अगर किसी पर्सन के द्वारा कोई कार्य किया जा रहा है और वो कार्य मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स की वजह से, तथ्यों की भूल की वजह से किया जा रहा है, तो उस केस में वो पर्सन, उस पर्सन के द्वारा जो कार्य किया गया है वो जनरल एक्सेप्शन के अंडर फॉल करेगा और उसको पर्सन को किसी भी तरह की कोई पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। अब देखिए, mistake of facts not law, इससे रिलेटेड हमारे दो सेक्शन हैं, एक सेक्शन है 76 और एक सेक्शन है 79। वन बाई वन हम दोनों को पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन 76 के बारे में कि 76 के, सिक्स के अंदर हम तीन चीज़ें देखेंगे। पहली चीज़, उस पर्सन के द्वारा जो वो कार्य किया जा रहा है, जो एक्ट किया जा रहा है, वो अपराध होना चाहिए, खुद में ऑफेंस होना चाहिए। दूसरा, दूसरा एसेंशियल है पॉइंट है कि वो पर्सन उस कार्य को करने के लिए जो उसके द्वारा किया गया है बाउंड बाय लॉ होना चाहिए, कानून से आबद्ध होना चाहिए। वो कार्य उसने गुड फेथ में किया होना चाहिए। थर्ड इसेंशियल पॉइंट की अगर बात करें, थर्ड इसेंशियल पॉइंट है कि वो जो कार्य किया गया है उस पर्सन के द्वारा, वो मिस्टेक ऑफ फैक्ट की वजह से कार्य होना चाहिए, ना कि मिस्टेक ऑफ लॉ की वजह से। तो अगर ऐसा कोई भी कार्य किया गया है किसी पर्सन के द्वारा, वो उसका जो बेनिफिट है वो सेक्शन 76 के अंदर जो जनरल एक्सेप्शन है उसका बेनिफिट मिलेगा और वो पनिशेबल नहीं होगा। कि अगर देखा जाए तो ये सेक्शन जो है, जो सेक्शन 76 है आईपीसी का, इंडियन पिनल कोड का, ये सेक्शन मेनली जो पुलिस वाले हैं वो यूज़ करते हैं, तो उनको ये एक तरीके से प्रोटेक्ट करता है ये सेक्शन।
और खाली पुलिस वाले नहीं, ऐसा कोई भी पर्सन जो कि बाउंड बाय लॉ हो, उसके द्वारा जो कार्य किया जा रहा है वो गुड फेथ में किया जा रहा है और मिस्टेक ऑफ फैक्ट की वजह से किया जा रहा है, ना कि मिस्टेक ऑफ लॉ की वजह से। तो वो जो पर्सन है वो इसका बेनिफिट सेक्शन 76 का बेनिफिट ले सकता है। इससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। अगर इसका इलिस्ट्रेशन देखेंगे, इलिस्ट्रेशन सॉरी, तो इलिस्ट्रेशन में भी ये चीज़ मेंशन की गई है कि अगर किसी, सपोज़ करिए कोई सैनिक है या कोई पुलिस ऑफिसर है, उसने अपने जो सुपीरियर है उसके ऑर्डर पर किसी भीड़ पर गोली चला दी है और वो गोली किसी को लग गई और लोग बाग मर गए हैं भीड़ में, तो उस पर्सन ने कोई भी अपराध नहीं किया है। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। ए एक पर्सन है जिसको कोर्ट के द्वारा ऑर्डर दिया जाता है कि वो बी को अरेस्ट करके लाए। कोर्ट के द्वारा ए से ये कहा जाता है कि वो बी को अरेस्ट करके जाए, करके लाए। अब ए क्या करता है कि अच्छी खासी इंक्वायरी करता है और उसको पता चलता है कि सी जो पर्सन है वो बी है। ए जो है वो सी पर्सन को अरेस्ट कर लेता है। सी जो है उस ए के ऊपर कर देता है, तो यहाँ पर ए ने किसी तरह का कोई ऑफेंस नहीं किया गया है उसके द्वारा। क्योंकि देखिए सारी जो एसेंशियल हैं अगर सेक्शन के 76 के देखेंगे वो सारे फुलफिल हैं, क्योंकि उसने जो कार्य किया है वो बाउंड बाय लॉ है, कानून से वो बंधा हुआ था तब उसने किया है, मतलब कि क्योंकि कोर्ट के द्वारा ऑर्डर दिया गया है तो बाउंड बाय लॉ है। और दूसरा वो गुड फेथ में किया गया है, उसको लगा कि जो सी पर्सन है वो बी है। गुड फेथ का मतलब मतलब उसने जो इंक्वायरी करी सब कुछ करा और उसके करने के बाद उसको ये पता लगा कि जो सी पर्सन है वो बी पर्सन है। मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स की वजह से उसने ये कार्य किया और ये गुड फेथ में किया। गुड फेथ को अगर हम देखेंगे जो एक्सप्लेन किया गया है वो सेक्शन 52 है, उसमें बताया गया है कि गुड फेथ क्या है। गुड फेथ का मतलब है ड्यू केयर एंड अटेंशन, मतलब कोई भी कार्य केयर और अटेंशन के साथ सावधानी पूर्वक पूरी सतर्कता के साथ जो है वो कार्य किया जाए उसको गुड फेथ कहा जाएगा। जैसे कि ए ने करा, पहले इंक्वायरी करने के बाद उसने उसको ये लगा, उसने ये बिलीव किया कि जो सी पर्सन है वो बी है, इसलिए उसने सी को अरेस्ट कर लिया। तो यहाँ पर ए ने किसी तरह का कोई ऑफेंस नहीं किया। अब बात करते हैं दूसरे सेक्शन। दूसरा सेक्शन है हमारा mistake of facts not law से रिलेटेड जो अगर बात करें वो है सेक्शन 79। जो सेक्शन 79 है ये बात करता है, सेक्शन 79 के अंदर जो पर्सन है वो बाउंड बाई लॉ नहीं है, मतलब कि विधि के द्वारा वो बाध्य नहीं है उस कार्य को करने के लिए, और उसके द्वारा जो कार्य किया जा रहा है वो कार्य, वो एक्ट जो है वो जस्टिफाइड बाय लॉ है।
मतलब कि उस पर्सन के द्वारा जो कार्य किया जा रहा है वो कार्य इस विश्वास के साथ किया जा रहा है कि वो उसका वो कार्य विधि के द्वारा न्यायोचित है। इसकी अगर एग्जाम्पल की बात करें, सपोज़ करिए ए अपने घर में होता है। अब रात को टाइम पर वो देखता है, रात के टाइम पर, रात के टाइम पर वो देखता है कि उसके घर में जो चार पांच आदमी जो हैं वो दीवार कूद कर एंटर कर रहे हैं। अब उसको लगता है शायद कोई डाकू वाकू हैं, तो वो गोली चला देता है जिससे कि एक आदमी की डेथ हो जाती है। जब ए जाके देखता है तो वो देखता है कि उसका बेटा और उसके दोस्त, उसके बेटे के, वो लेट नाइट मूवी देख के आए थे, तो इसलिए वो घर में एंटर कर रहे थे चुपके से। पर यहाँ पर ए को जो सेक्शन 79 है उसका बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि उसको लगा, वो ये विश्वास था कि जो लोग एंटर कर रहे हैं वो डाकू हैं, डकैत हैं, जिसकी वजह से उसने गोली चलाई। ये गुड फेथ में लगाई, चलाई उसने गोली, इसलिए ए को सेक्शन 79 का जो बेनिफिट है वो मिलेगा। जो सेक्शन 76 और 79 है, इन, इन दोनों में सभी चीज़ सिमिलर है। मतलब कि गुड फेथ में कार्य 76 में किया जा रहा है, गुड फेथ में ही कार्य 79 में किया जा रहा है। जो कार्य किया जा रहा है वो मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स की वजह से हो रहा है, ना कि मिस्टेक ऑफ लॉ की वजह से, 76 में भी और 79 में भी। जो एक्ट किया गया है, कार्य किया गया है, वो खुद में ऑफेंस है। और दोनों में जो डिफरेंस है वो सिर्फ डिफरेंस इतना है कि 76 में जो कार्य किया गया है उसके लिए वो पर्सन उस कार्य को करने के लिए वो बाउंड बाय लॉ है। 79 में जो कार्य किया जा रहा है उसके द्वारा वो एक्ट, वो कार्य जस्टिफाइड बाय लॉ है। मतलब 76 में कानून से बाध्य होकर वो कार्य किया जा रहा है मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स की वजह से, ना कि मिस्टेक ऑफ लॉ की वजह से। वो कार्य गुड फेथ में किया जा रहा है। और 79 में अगर बात करें, 79 में जो एक्ट किया जा रहा है वो पूरी तरीके से विश्वास किया करके किया जा रहा है कि ये कार्य जो, जो वो कर रहा है वो न्याय उचित है विधि के द्वारा, लॉ के द्वारा। गुड फेथ में वो कार्य किया जा रहा है मिस्टेक ऑफ फैक्ट्स की वजह से, ना कि मिस्टेक ऑफ लॉ की वजह से। इस वीडियो के अंदर इतना ही। जनरल एक्सेप्शन से रिलेटेड और जो सेक्शन बच गए हैं वो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे। Thank you very much.